मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी, जैसा आपको पता है कि मंडे को दो वर्कशीट्स आती हैं, उसी के अकॉर्डिंग आज भी आपकी दो वर्कशीट आई हैं, एक हिंदी की और एक ईवीएस की। तो अभी हम थर्टीन ए यानी कि हिंदी की बना रहे हैं और थर्टीन बी जो कि ईवीएस की है वो भी हमने बना दी है। आप लोग प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करें, सारी वर्कशीट्स आपको मिल जाएंगी। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल करेंगे, हिंदी वर्कशीट है लिखेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम और क्लास आप लोग लिख लेंगे। लिखा है, नमस्ते बच्चों, आइए आज हम अपनी किताब के पहले पाठ राख की रस्सी को बोलकर पढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या राख की रस्सी सचमुच होती है। तो चलिए इसके लिए आप हमारी दूसरी वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने इस पाठ को पढ़ाया है। बच्चों, रस्सी एक संज्ञा शब्द है। आज हम पाठ में आए संज्ञा शब्दों के बारे में कुछ बातें करेंगे। हम पढ़ चुके हैं कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। चलिए अब हम संज्ञा के भेदों के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए, संज्ञा के तीन भेद होते हैं। पहला होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिसमें किसी का नाम जैसे कि मोहन, शेर, केला, दिल्ली, बाजा बाजा आदि। ठीक है। जातिवाचक किसे कहा जाता है? जिसमें हम किसी की जाति बताएं, जैसे कि जानवर, फल। अब फल कोई भी हो सकता है, शहर शहर कोई भी हो सकता है, अनाज कोई भी हो सकता है। ठीक है। इस तरह भाववाचक, भाववाचक में क्या होता है? मोटापा, अच्छाई, बुराई, बचपन, चालाकी, खुशी, हंसना, रोना, ये चीज़ें आपकी किस में आती है? भाववाचक में आती हैं। तो अब आपने, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब यहाँ देखिए लिखा है, निम्नलिखित जातिवाचक संज्ञा शब्दों के लिए तीन तीन व्यक्तिवाचक आपको संज्ञा बतानी है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए, पहला क्या लिखा है? फूल, है ना। यहाँ लिखा है जातिवाचक संज्ञा, यहाँ लिखा है व्यक्तिवाचक संज्ञा। फूल में गुलाब, कमल, सूरजमुखी, इस तरह से तीन फूल हो गए। ठीक है, हर किसी के आपको तीन तीन बताने हैं। फल, फल तो सारे फल हो गए, लेकिन अब हम क्या लिखेंगे? सेब, है ना, केला, ठीक है, इसके अलावा और क्या हो सकता है? अनार, ठीक है। तो इस तरह से आपके हो जाएंगे, क्योंकि देखिए इन्होंने ये नहीं कहा कि आपको चित्र से एग्जैक्टली देख के बताने हैं, आपको अपने आप से बता देने हैं कोई भी तीन। तो हमने लिख दिया सेब, केला, अनार। इसके अलावा हम आम भी लिख सकते हैं, लेकिन हमें तीन बताने हैं। ठीक है, हम चीकू भी लिख सकते हैं, जितने हम चाहें, भाई बहुत सारे फल हैं, लेकिन हमें लिखने तीन हैं। ठीक है, इसके बाद आप पंछी की बात करें तो पंछी तो सारी चिड़ियाँ होंगी, अब कोई भी हो सकता है, लेकिन हमें तीन लिखने तो हम लिखेंगे मोर, लिखेंगे कबूतर, कबूतर, है ना, इस तरह से लिखेंगे तोता, है ना। तो इसी तरह से हम लिख सकते हैं मैना, आप जो चाहें लिख लें, ठीक है। इसके बाद है यहाँ ऐतिहासिक इमारतें, तो अब इसी तरह से आपको तीन ऐतिहासिक इमारतों के बारे में लिखना, तो आप लिखेंगे ला में आकर अंडा लाल लाल, का के में ई की मात्रा, ला में आकर अंडा लाल किला। फिर आप दूसरा क्या लिख सकते हैं, ता में आकर अंडा जा ताज, म ह ल महल, ताजमहल, है ना, लाल किला ताजमहल। इसके अलावा आप क्या लिख सकते हैं, जामा मस्जिद, मा आधा सा, जामे ई की मात्रा दा, ठीक है, जामा मस्जिद। तो आप इस तरह से और भी बहुत सारी ऐतिहासिक इमारतें हैं, उनके नाम भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, नीचे लिखी गई पंक्तियों को ध्यान से पढ़िए और उनमें से आई संज्ञा यानी व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक छांट कर आपको अपनी कॉपी में लिखना है। तो देखिए लोनपो गार, तो ये आपका लोनपो गार तिब्बत, ये आपका क्या हो जाएगा, ये दोनों आपके जो है ये आपके व्यक्तिवाचक हो जाएंगे। क्यों, लोनपो गार एक आदमी का नाम है, तिब्बत एक शहर का नाम है, ठीक है। अब राजा के राजा, तो राजा आपका जातिवाचक हो जाएगा, है ना। सोकसेन गापो के मंत्री थे, तो अब यहाँ पे देखिए इसका मंत्री, मंत्री कोई भी हो सकता है, लेकिन जो इनके नाम है ये आपके व्यक्तिवाचक हो जाएंगे, तो आप इन्हें लिखते चलेंगे। एक दिन लोनपोगार, अब लोनपोगार तो हो गया, ने अपने बेटे को क्या दी, भेड़ें दी, ठीक है, देकर शहर भेजा। शहर में उसे एक लड़की मिली, उसने लोनपोगार के बेटे की मदद की, ठीक है, लोनपोगार मदद भी हो जाएगा। लोनपोगार उस लड़की की समझदारी को परखना चाहते थे, तो समझदारी हो गया, ठीक है, इसीलिए उन्होंने उसे राख की रस्सी, ये एक चीज़ का नाम है, बनाने को कहा। लड़की ने अपनी समझदारी से राख की रस्सी बना दी। लड़की की समझदारी के आगे उनकी चालाकी धीरी रह गई, तो चालाकी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप लोग इसमें से वर्ड्स निकाल लेंगे, जो भी संज्ञा शब्द है उनको आप लोग निकाल लेंगे। इस तरह से worksheet कंप्लीट होती है। आपके टीचर्स से कहा गया आपको worksheet अच्छे से समझाएं। आपके पेरेंट्स से कहा गया अपने आसपास की वस्तु, व्यक्ति के नाम बोलकर व बच्चों के साथ खेल खेल में पूछिए कि ये नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा है या जातिवाचक, ठीक है। चलिए तो आज की worksheet को हम यही ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.